आप देख रहे हैं Jharkhand Times.
कश्मीर में जब एक महिला शादी के बाद कार चलाकर ससुराल पहुँची तो चारों तरफ इसकी चर्चाएँ शुरू हो गईं। सोशल मीडिया पर तस्वीरें वायरल हैं, लोग जमकर तारीफ कर रहे हैं। ये कहानी उत्तरी कश्मीर के बारामूला जिले के डेलिना में आमिर शेख के साथ शादी के बंधन में बंधने वाली सना वानी की है। विदाई के वक्त आमतौर पर माहौल गमगीन हो जाता है। दुल्हन अपने परिजन के साथ लिपट कर रोती हुई नजर आती है, लेकिन यह मामला जरा उलट था। विदाई के वक्त पति ने दुल्हन से कार चलाने की गुजारिश की तो उसने बिना किसी संकोच के कार की स्टीयरिंग संभाली और ससुराल पहुँच गई। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है इसकी तस्वीरें। ये तस्वीरें कश्मीरी समाज के पारंपरिक रीति रिवाजों से मेल भले ही न खाती हों, लेकिन सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही हैं। लोग तारीफ करते नजर आ रहे हैं और इन तस्वीरों को महिला सशक्तिकरण का बेहतरीन उदाहरण मान रहे हैं। आइए अब जानते हैं सना का क्या कहना है। वहीं जब हमने सना से इस बारे में बात की तो उन्होंने कहा, जब हमने अपने माता-पिता का घर छोड़ा तो मेरे पति ने पूछा कि क्या मैं कार चला सकती हूँ। मैंने प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। मैं कार से अपने ससुराल पहुँची। मुझे कार चलाते हुए देखकर मेरे ससुर और सास बहुत खुश थे। इसके साथ ही उन्होंने महिलाओं को खुद के अधिकारों के लिए खड़े होने की बात कही। फिलहाल सना पोस्ट ग्रेजुएट की पढ़ाई कर रही हैं। आइए अब जानते हैं कि उनके पति आमिर ने इस पर क्या कहा। पति आमिर से जब इस बारे में हमने सवाल किए तो उन्होंने बताया, मैं अक्सर इस अवसर को उसके लिए विशेष बनाने के लिए कुछ करना चाहता था और कश्मीरी विवाहों के स्टीरियोटाइप को तोड़ना चाहता था, जहां हमेशा दूल्हे की तरफ से कोई व्यक्ति होता है जो कार चलाता है। लड़कियों को केवल रसोई या पति के माता-पिता की देखभाल करने की जरूरत नहीं होती है, उनका भी समान अधिकार है। आमिर ने बताया कि परिवार के सभी लोग सना को कार चलाते देख हैरान और खुश थे।
Jharkhand Times के साथ जुड़ने के लिए हमारे Facebook page Jharkhand Times dot live को लाइक करें। साथ ही साथ हमारे ऐप Jharkhand Times को गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना बिल्कुल न भूलें।